साकेत मुक्ती अंदोलन साकेत मुक्ती अंदोलन को लेकर यह महतोपुर्ण आज हम घोशना कर रहे हैं कि एक जुलाई को देश्व्यापी स्तर पर प्रदर्शन रेयालियों का निर्धारित कारिक्रम था मगर इसमें कुछ बदलाव किया जा रहा है अनलोक टू के तहत सामाजिक, राजनितिक और धार्मिक कारिक्रम करने के लिए पाबंदी है और उसे देखते हुए इस प्रदर्शन रेयलियों में बदलाव किया जा रहा है, उसे एक्स्टेन किया जा रहा है और अब ये अंदोलन एक तारिक से लेकर 31 जुले तक चलो गाव की ओर साकेत मुक्ती अंदोलन का अभियान गाव गाव स्तर तक लेकर जाना है और पुरे भारत भर में गाव गाव में इस बारे में जानकारी देकर गाव गाव से भी ग्यापन दिया जाएगा और इसलिए ये बदलाओ हम कर रहे है पुरे भारत भर में इसका जनजागरन करना और इस मोहिम का मंत एंड तक प्रचार प्रसार करना ये इसका उद्देश है और अगले अंदोलन की रणनिती को ध्यान में रख कर और इसमें जो भी बदला होगा इसका समय समय पर जानकारी दी जाएगी अनलॉक टू का कारेकरम भारत सरकार के द्वारा आज तीस तारिक को गोशित किया गया है उसके तहट सामाजिक, धर्मिक और राजनीतिक कारेकरम चलाने के लिए पाबंदी लगाई गई है, उस बात को ध्यान में रखते हुए विलाज खरात के द्वारा, साकेत मुक्ति आंदोलन के माध्यम से एक जुलाई को जो प्रदश्चन डेह लिया, सारे देजभर में की जाने वाली थी चोकि अविस्तिरा का कारेकरम करना संभव नहीं है, इस बात को ध्यान में रखते हुए कारेकरम को बदला गया है ऐसी जानकारी विलाज खरात के द्वारा, हमें प्राप्त हुई है इस बात को ध्यान में रखते हुए, जो बदला हुआ कारेकरम है साकेत आंदोलन के लिए चलो गाउ की वोर इस तरह से ये कारेकरम बदला गया है इस बदले हुए कारेकरम को बामसे भारत मुक्ति मोर्चा, भोजन करंती मोर्चा और आफशुट और अर्गनाईजेशन के लोगों के द्वारा, संगटन के द्वारा समर्थन किया जा रहा है और संगटन के तमाम कारेकरताओं को ये निर्देश दिया जाता है कि इस आंदोलन को चलो गाउं की वोर के माध्यम से जो साकेत मुक्ति आंदोलन है गाउं गाउं में फैलाने के लिए हमारे तमाम कारेकरताओं को बुदिस्ट इंटरनेशनल नेटवर्क के इस कारेकरम को साथ सयोग करना है और इसके लिए बुद्धि पैसा हुनर समय और श्रम पूरे थाकत से पूरे शक्ति से लगाना है यह गोशना आज मैं गोशित करता हूं झाल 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 झाल